दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको खजूर के सेवन करने की एक विधि बताने वाले हैं। अगर ये विधि आप अपनाते हैं तो ये आपके शरीर में कई समस्याओं को खत्म कर देती है। तो चलिए जान लेते हैं। आप क्या करें, तीन से चार खजूर लें और आधा कप दूध लें। अब इसे बनाने के लिए कुछ घंटे पहले यानी कि शाम को खजूर गुनगुने पानी में भिगोकर रख दे। इसके बाद आप दूध और इन खजूर को ब्लेंडर में डाल के अच्छा सा पेस्ट बना ले। आवश्यकता अनुसार आप इसमें चीनी भी मिला सकते हैं और इस तरह से ये एक दूध तैयार हो जाएगा। इसे आप घर पर आसानी से बना सकते हैं और ये काफी पौष्टिक पेय बन जाता है। ये जो पेय है ये आपके बालों को पोषण देता है, बालों के लिए भी बहुत फायदेमंद होता है। ये पेय हमारा दिल स्वस्थ रखता है। दोस्तों, ये जो शेक है अगर आप ये पीते हैं तो हमारे खून में लाल सेल्स जो कम हो जाते हैं, एनीमिया की बीमारी हो जाती है। ऐसे में ये शेक बहुत फायदेमंद होता है। इसमें आयरन अधिक होता है जिससे खून में सबकी मात्रा सही बनाए रखता है। ये शरीर में हीमोग्लोबिन की मात्रा भी सही करता है। इस शेक को पीने से कब्ज की परेशानी खत्म होती है। अगर आप अपना वजन बढ़ाना चाहते हैं, शरीर बनाना चाहते हैं तो ये एक काफी लाभदायक शेक होता है। इसमें शुगर, प्रोटीन, बहुत सारे विटामिन होते हैं। अगर आप इसका सेवन एक दो सप्ताह तक करते हैं तो ये आपका वजन बढ़ाने में बहुत सहायता करता है सर्दियों के मौसम में। गर्भवती महिलाएं अगर इसका सेवन करती है तो ये उनके लिए भी बहुत फायदेमंद होता है। कई लोगों को रात में देखने की परेशानी होती है। इस बीमारी को दूर करने के लिए आप खजूर का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये आंखों को स्वस्थ रखता है। खजूर में दोस्तों कैल्शियम प्रचुर मात्रा में होता है। इसे खाने से कैल्शियम की कमी दूर होती है। कैल्शियम की कमी से हड्डियां कमजोर होती है और जोड़ों में दर्द होता है। अगर आप इसका सेवन करते हैं सर्दियों में तो ये आपके जोड़ों के दर्द और हड्डियों की कमजोरी में बहुत फायदेमंद साबित होता है। ये शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है। मौसमी जो बीमारियां होती है उससे हम बचे रहते हैं। अगर आप ये नहीं बना सकते हैं तो आप खाली खजूर का सेवन भी कर सकते हैं। हमेशा दोस्तों एक बात का ध्यान रखें कि आप ज्यादा खजूर का सेवन न करें, क्योंकि इसमें पाई जाने वाली चीनी शरीर में ब्लड शुगर लेवल को बढ़ा देती है, जो कि हमारे लिए काफी नुकसानदायक हो सकता है। अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।